हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं फिर से आप सभी के साथ एक नई रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू और दलिया की बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी सी और हेल्दी रेसिपी, जिसे अगर आप एक बार बना लेंगे तो बार-बार ज़रूर बनाएंगे खाने के लिए। और ये बनाने में भी आसान है और हेल्थ के लिए तो बहुत ही बेस्ट है। तो चलिए बनाते हैं इसे। तो इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है दो ग्लास गेहूं की दलिया, भर के दो ग्लास मैंने ले लिया है। अब इसको हम पानी से अच्छी तरह से धो लेते हैं। तो इस दलिया को मैंने कम से कम तीन से चार पानी अच्छी तरह से मैंने धो के ले लिया है। अब इसके बाद इसमें डालने के लिए यहाँ पर देखिए दो आलू मैंने छोटे-छोटे मैंने कट कर लिए हैं, पीसेस मैंने इसके छोटे कट कर लिए हैं। दो बड़े आलू थे जिनको मैंने कट किए हैं। और इसके बाद इसमें डालने के लिए यहाँ पर देखिए मैंने एक बड़ा प्याज मैंने छोटा-छोटा मैंने कट करके ले लिए हैं। साथ में दो टमाटर मैंने मीडियम साइज के लाल वाले कट कर लिए हैं। दस बारह मैंने कड़ी पत्ते ले लिए हैं। चार पांच मैंने यहाँ पे हरी मिर्च कट कर लिए हैं। साथ में यहाँ पे आधा बाउल मैंने ले लिए हैं मूंगफली, तो कच्चा मूंगफली है। अब यहाँ पे सबसे पहले हम गैस के ऊपर एक इस तरह का पतीला रख देंगे और इसमें हम डालेंगे कम से कम तीन से चार चम्मच तेल। और इसके बाद हम इसमें हम आलू को फ्राई करेंगे। तो आल-, आलू को हम मीडियम फ्लेम पे चला के अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। साथ में इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे, जिससे कि आलू का टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा और आलू भी जल्दी यहाँ पे गल जाएगी। तो चला चला के हम आलू को अच्छी तरह से सुनहरा होने तक पका लेंगे, यानी कि फ्राई कर लेंगे। तो अभी हम आलू को पहले चेक कर लेते हैं आलू हुआ है कि नहीं। तो हमें यहाँ पे एक ले लेना है छोटा सा लकड़ी, आप माचिस की लकड़ी भी ले लें, टूथपिक वगैरह भी ले सकते हैं। तो देखिए आलू हमारी अच्छी तरह से फ्राई हो गई है। अब इसको हम प्लेट में निकाल देंगे। तो एक प्लेट ले लेना है और इसमें हम पूरा आलू निकाल लेंगे। तो पूरा आलू हमने देखिए पतीले में से निकाल लिया है और इसी तेल में हम एक चम्मच भर के जीरा डाल देंगे। साथ में यहाँ पे हम कड़ी पत्ता भी डाल देंगे और इसके बाद कटा हुआ पूरा हरा मिर्च इसमें डाल देंगे और अच्छी तरह से हम तीनों चीज़ों को चटकने देंगे। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे मूंगफली और मूंगफली को भी हमें चला के अच्छी तरह से इसको लाल कर लेना है, यानी कि उसको भी हमें भून लेना है। और इसके बाद इसमें हम कटा हुआ पूरा प्याज डाल देंगे और एकदम लो फ्लेम पे इन सभी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से भूनना है। तो देखिए अभी प्याज भी थोड़ा लाल हो गया है। अब इसमें कटा हुआ पूरा टमाटर हम इसमें डाल देंगे और उसके बाद यहाँ पे हम थोड़ा सा अदरक इसमें घिस के डाल देंगे।
तो अदरक भी डाल दिया है। अब इसके बाद हम फिर से इसको अच्छी तरह से पकाएंगे और साथ में हम यहाँ पे नमक डाल देंगे। नमक से टमाटर जो है बहुत जल्दी गल जाएगी। और साथ में यहाँ पे हम डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिक्स मसाला डाल देंगे और साथ में लाल मिर्च डाल देंगे आधा चम्मच। अब इन सभी चीज़ों को हमें चला के और गैस का फ्लेम लो रखते हुए इन सभी को पका लेना है। तो देखिए सारी चीज़ें हमारी बहुत ही अच्छी तरह से पक गई हैं, तेल छोड़ दिया है, इसका मतलब जो है मसाले हमारे और सारी चीज़ें बहुत ही अच्छी तरह से पक के तैयार हैं। अब इसमें हम धुला हुआ पूरा दलिया डाल देंगे। अब दलिया डाल दिया है, इसके बाद हम मसाले के साथ दलिया को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसमें हमें डाल देना है पानी। तो यहाँ पे हमें कम से कम तीन से चार गिलास भर के पानी डाल देना है, क्योंकि दलिया जो है पकने में बहुत कम टाइम लेता है, लेकिन पानी जो है थोड़ा ज़्यादा लेता है, इसीलिए पानी जो है इसमें भर के डालें, पूरा डालें, ताकि दलिया अच्छी तरह से गल के और एकदम सॉफ्ट तैयार हो। तो दलिया में मैंने चार गिलास पानी डाल दिए हैं। अब इसको ढक के हम मीडियम फ्लेम पे 10 से 12 मिनट तक पकाएंगे। बीच-बीच में हमें चलाते रहना है और दलिया को 10-12 मिनट में अच्छी तरह से पका लेना है। तो देखिए 10 मिनट हो गए हैं, मैंने प्लेट हटा दिया है और दलिया हमारी देखिए बन के हो गई है तैयार। तो बहुत ही सॉफ्ट और खुशबूदार और हेल्दी दलिया हमारी मिनटों में बन के तैयार हो गई है। तो दलिया को मैंने गैस पर से उतार के मैंने नीचे रख लिया है। अब इसमें हम फ्राई किया हुआ पूरा आलू डाल देंगे। देखिए यहाँ पे लास्ट में मैं आलू डाल रही हूँ, क्योंकि आलू को हमने फ्राई किया है। जब हम दलिया खाएंगे तो बीच-बीच में जो आलू का टेस्ट है वो आएगा, तो बहुत ही मज़ा आने वाला है दलिया खाते टाइम। अब इसमें हम कटा हुआ खूब ढेर सारा हरा धनिया डाल देंगे। तो ये देखिए हमारी ये मज़ेदार हेल्दी दलिया बनके है तैयार। तो यदि आप सभी को मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो, मेरे बनाने का तरीका भी अच्छा लगा हो, तो आप मेरे वीडियोस को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल तो ज़रूर से सब्सक्राइब करिए, साथ में जो नोटिफिकेशन बेल है उसे ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरे आने वाले हर रेसिपी के जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिले। सो, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद मेरा वीडियो देखने के लिए। Thank you, bye bye.